कि इसके आने वाले प्रण्याम कैसे होंगे मैं देश के सभी जाती धर्मवर्क के लोगों से अपील करना चाहता हूं साब्धानी बढ़ते हैं और इतनी साथ इस महामारी से बचाहता हूं करोना महामारी पर करोना महामारी से लड़ते हुए हमने वाइरस से घबराने की ज़रूरत नहीं है इस महामारी से बचाव ही उपाए है ऐसे में सभी की जिम्मेदारी है की करोना संक्रमक को लेकर किसी तरह की लापरवाई नहीं बरते मैं देशवासियों से अपील करता हूं की वे भीड़ वाले छेत्रों में जाने से बचे आपस में दूरी बनाएं रखें माक्स पैने एवं बार बार हाथ दोने सहीद स्वास दिशा निर्देशों का पूरी तरह से पालन करें मैं प्रेमलता जिलाद्यक्ष भारतिवय स्वगमंच जिलाणमीन शात्रा आपके चैनल के मादेम से सभी देशवासियों को ये संदेश देना चाहती हूं की इस बार हमारा मुकावला उस आद्रिश्य दुश्मन से है जो हमारे घर के बार घात लगाकर बैटा है एक छोटी सी गूल हमें अपनों से दूर कर सकती है और हमारे अपनों को भी खत्रे में डाल सकती है उसे देखते हुए मास्क लगाना हातों को अच्छी तरह से साफ करना और सोसल डिस्टैंसिंग का पालन करना ही काफी नहीं है इसके लिए जरूरी है कि जहां तक संबब हो आप घर से बहर नार निकलें होसा बाइने है आप अफ। flor नहीं की दालन करना प्राम जह अबाल तक खेहे वोसा नहीं करना मेंट हैं अजह मरत दोल वड़त लों स इनास, हैं तरत 50? है इसलिए प्लोंसा थाला तरत 14? हैं पु को बखं़ अर भ भ्याव हैं आपने का छाँना का एंग Bluetooth please do not leave the house if it is not that necessary by making ourselves safe, secure we are making other people secure and safe this is how we can protect ourselves and our family members as we all say in scouts if we will change ourselves today the world will be changed tomorrow so with this I would again bless for your good health नमस्कार, असलाम अलेकुम साथियों साथियों जिस तरीके से आप सब लोग जानते हैं कि पूरे देश में और खास्तोर से दिली में करोना की सुनामी आई हुई है हॉस्पिटल्स में बेड नहीं है, आईसियों नहीं है, वेंटिलेटर्स नहीं है और नहीं दवाईयां उपलब्द हैं पूरी तरीके से, ऑक्सीजन की बहुत कमी है जिस तरीके से एक्सपर्ट्स बता रहे हैं कि तीसरी वेव और भी जादा घातक साबित होगी और भी जादा खतरनाक हो जाएगी मैं आप सभी लोगों से हाज जोड़ के बिंती करता हूँ, इलतजा करता हूँ कि कृप्या करके अपने घरों से तभी बाहर निकलें जब जरूरत हो मास्क, डबल मास्क जरूर पहने, सैनिटाइज करें अपने हाथ को और प्लीज अपना बहुत ध्यान रखें, खाने पीने का ध्यान रखें क्योंकि जिन्दगी बहुत ही जरूरी है और जिस तरीके से हमारे देशवासी, दिल्ली वासी, इतने सारे लोग जिनकी जान खत्म हो गई, उनको आज हम सद्धानजली भी देते है और बड़ा दुख होता है, जब देखते हैं कि हर दूसरी ख़बर किसी के मरने की आती है प्लीज मेरी आप सब लोगों से बिंती है, प्लीज प्लीज अपना ध्यान रखें, जैह हिंद नमस्कार सातियों, मैं रोईत रिजन चौदरी, तरहखंट से, आज मैं इस चैनल के माध्यम से आपके दो मिंट लेना चाहता हूँ सातियों जैसे आप देख रहे हैं, देश में क्रोना मामारी किस कदर फैल चुकी है और कितने घातक पढ़ने आम इसके आ रहे हैं, सातियों समय उचित नहीं ज़्यादा बात करने का, फिर भी मैं अपने मंदिते आप से कुछ कहना चाहता हूँ आने वाला तीसरा फेस, वो कितना घातक सावी तो हुआ, इस सरकार को भी नहीं मालूम, वैज्यानी को भी नहीं मालूम, डॉक्टर को भी नहीं मालूम तो आप इसी बात से समझ जाएं, कि इसके आने वाले प्रण्याम कैसे होंगे, मैं देश के सभी जाती धर्मवर्क के लोगों से अपील करना चाहता हूँ साब्धानी बढ़ते हैं, और इतनी साब्धानी बढ़ते हैं, कि आप सुक्षित रहें भूल जायें कोई सरकार आपकी मड़ Griff करे गी, परशाशन आपकी मड़ करेगा क्योंकि सिस्टम फेलियर हो चुका है, कंदे बढ़े सरकार फेलियर हो चुकी है क्रोना के तीसरे फेस के वारे में जो अभी तक सुनने में आ रहा है सबसे ख़तरनाक बाद यह हमारे बच्चों पर टेक करेगा और तीसरे फेस में कोई उमर का लिमिट नहीं रह जाएगी चाहे वो ज्यांग एच का हूँ चाहे मेरे बुजरूवर के लोग हो चाहे वो बच्चे हों मैं खास सोर से विंती करना चाओंगा उन माता भैनों से इनके बच्चे बहुत छोटे हैं बहुत ध्यान रखें सुरक् से रखें और तीसरे फेस्ट के दिने को त्यार हो जाएं मास का प्रियोग आप पूर्ट रूप से करें शोशल डिस्टेसिंग का पालन करें पब्लिक प्लेस से आने याने से बचें और जो जो महत्पूर तुरक्षाय आप ले सकते हैं उनका पालन करें क्योंकि देश के अंदर जो हालात बने वें उसके समिक्षा ना आप कर पाओगे ना मैं कर पाओगा क्योंकि सरकार है तो आपको मालूम मैं आप देखी रहें चाहे हो केंदर सरकार हो चाहे हो राजी सरकार हो अपने हाथ खड़े का रखे चाहे डॉक्टर की लाइन हो चाहे वो अस्पतार की लाइन हो और अब तो मुझे पताता है बड़ा अपसुता है चाहे वो शम्षान की लाइन हो आपको वाँ के लिए खड़ा होना है दोस्तों मेरी फिर आप से आज रहे हैं तीसरे फेस की ने बिल्कुल तयार हो जाए बिल्कुल आप परवई ना करें दन्यवाद for information on the news around you keep watching facetalk youtube channel subscribe to the latest news and press the bell icon for information on the news around you keep watching facetalk youtube channel subscribe to the latest news and press the bell icon for information on the news around you keep watching face talk youtube channel subscribe to the latest news and press the bell icon